मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज जानकारी देंगे कि मकर राशि वालों के लिए ऐसे कौन से योग बनने जा रहे हैं वर्ष 2023 में कि मैंने थंबनेल में लिख रखा है कि जमकर आपके ऊपर बरसेगा धन। सबसे पहली चीज़ आप ये जान लीजिए, मकर राशि में शनि की साढ़े साती चल रही है और ये साढ़े साती अभी तक शनि केंद्र भाव में विराजमान थे, जिसके प्रभाव से शश नाम का योग तो ये जरूर बना रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं दिक्कत भी उत्पन्न कर रहे थे। 17 जनवरी 2023 से जितने भी मकर राशि के व्यक्ति हैं, शनि महाराज आपके सेकंड हाउस में द्वितीय भाव में गोचर करने लगेंगे। यहाँ पर जब शनि महाराज गोचर करेंगे तो मकर राशि के जितने भी व्यक्ति हैं उनके लिए शनि की साढ़े साती का अंतिम चरण शुरू हो जाएगा, यानी कि अंतिम ढैया ढैया कह सकते हो आप, ये शुरू हो जाएगी। लग्नेश है शनि आपकी कुंडली में, स्वयं धन भाव के और लग्न के स्वामी हैं। लग्नेश जहां पर बैठता है उसकी वृद्धि कर देता है। यह बात मैं अपने वीडियो में कई बार बता चुका हूं। जब शनि महाराज का गोचर आपके धन भाव पे होगा तो काफ़ी बेहतर रिजल्ट आपको मिलेंगे, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कुछ मामलों में ये कमी भी करेंगे, क्योंकि कोई भी ग्रह जब कुछ देता है तो जीवन में बहुत कुछ ले भी लेता है। शनि महाराज यहाँ गोचर करेंगे तो सबसे पहली चीज़ आप ये जान लीजिए कि धन में तो आपके खूब वृद्धि होगी, आपके पास धन आएगा, इसमें कहीं पर कोई भी संशय नहीं है, कोई भी डाउट नहीं है। एक दृष्टि ये मारेंगे लाभ भाव पे, यानी सोर्स ऑफ इनकम पे, तो सोर्स ऑफ इनकम पे बेशक इनकी शत्रु राशि है, लेकिन सोर्स ऑफ इनकम आपकी बढ़ जाएगी, क्योंकि कोई भी पापी या क्रूर ग्रह जब सोर्स ऑफ इनकम पे दृष्टि डाले या वहां पे गोचर करे तो ऐसे में उस भाव के प्रभाव को बढ़ा देता है। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि शनि अलगाववादी ग्रह हैं और ये जब द्वितीय स्थान पे गोचर करेंगे तो परिवार से अनबन की स्थिति उत्पन्न होगी। अनबन क्यों होगा? क्योंकि वाणी स्थान पे जा रहे हैं तो वाणी दोष की मात्रा कहीं ना कहीं आपके लिए दिक्कत लाने वाली है। तो आप वाणी पर विशेष तौर पे नियंत्रण रखिएगा, वरना अपनों से आप दूरी बना बैठोगे। इसके अलावा चौथे भाव पे इनकी नीच की दृष्टि रहेगी, जिसके फलस्वरूप कहीं ना कहीं दो तीन महीने तक शुरुआत में जनवरी, फरवरी, मार्च यानी 21 अप्रैल तक मानसिक अशांति बनी रहेगी, क्योंकि वहाँ पे राहु ऑलरेडी विराजमान है और राहु के ऊपर जब शनि की दृष्टि चलेगी तो कहीं ना कहीं मन आपका अशांत रहेगा, आप इनसिक्योरिटी महसूस करोगे, उतना सेटिस्फेक्शन आपको नहीं होगा।
लेकिन घबराने की बात नहीं है, गुरुदेव बृहस्पति ये अपने मित्र राशि में गोचर करने लगेंगे 21 अप्रैल 2023 से और पूरा वर्ष यहीं पर ये भ्रमण करेंगे। जब यहाँ पर गुरुदेव आ जाएंगे तो बेशक इस कुंडली में गुरुदेव अकारक हैं, लेकिन मित्र भाव में जब बैठेंगे, केंद्र में बैठेंगे, तो यहाँ तो नुकसान वो नहीं करेंगे, मान के चलिए। तो जो लोग मीडिया, पार्लर आदि क्षेत्रों से जुड़े हैं या जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, उनके लिए यह समय अच्छा हो जाएगा। आध्यात्म की तरफ आपका रुझान बढ़ जाएगा। कर्म भाव पे इनकी दृष्टि जाएगी, जिसके फलस्वरूप यहाँ पर कार्य क्षेत्र में आपके वृद्धि होना तय है, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसके अलावा शनि की दृष्टि आपके आठवें भाव पे पड़ रही है, जो कि शुरुआत में चोट चपेट दुर्घटना दर्शा रही है, लेकिन जब गुरु राशि परिवर्तन कर जाएंगे अप्रैल से, तो वो जो शनि बुरा प्रभाव दे रहे हैं उस प्रभाव में काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी। गुरु का शानदार रिजल्ट आपको ये मिलने वाला है कि जो व्यक्ति देश विदेश जाना चाहते हैं, प्लानिंग कर रहे थे, लंबे अरसे से सोच सोच के रह जा रहे थे, नहीं जा पा रहे थे, उनके लिए शानदार समय गुरुदेव लेकर के आएंगे। आप देश विदेश की यात्रा कर सकते हो, जा सकते हो। यदि आप काम के सिलसिले में जाओगे तो भी लाभ होगा, घूमने फिरने जाओगे तो वह यात्रा भी आपके लिए पॉजिटिव रहेगी। इसके अलावा वर्ष के अंत में अक्टूबर के महीने में राहु महाराज ये जा रहे हैं आपके तीसरे स्थान में, यानी अक्टूबर में जब राहु तीसरे स्थान में जाएंगे तो एक तरफ ये शत्रु राशि में है तो वो भाव तो कमजोर करेंगे, लेकिन ये भी यात्राओं को जो है दर्शा रहे हैं, ये भी यात्राओं के लिए ही गजब का समय लेकर के आ रहे हैं। ये ध्यान रखिएगा कि शनि आपके सप्तम भाव पे दृष्टि सॉरी अष्टम भाव पे दृष्टि डालेंगे तो शुरुआत में आपको एक सावधानी बहुत ज़्यादा रखनी है। वह सावधानी यह है कि राहु और शनि दोनों ग्रहों की दृष्टि अष्टम भाव पे पड़ रही है, तो तीन महीने तक यदि आप गाड़ी वाहन सेल्फ ड्राइव करते हो तो भैया थोड़ा संभल के चलाना चलाना क्योंकि यहाँ पर चोट चपेट दुर्घटना होने के प्रबल योग दिखाई पड़ रहे हैं। आर्थिक स्थिति की यदि बात करें तो जितने भी मकर राशि के जातक हैं, आर्थिक स्थिति वर्ष 2023 में उनकी बहुत अच्छी रहने वाली है, कहीं पर कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर स्वास्थ्य देखें तो पूरा वर्ष 2023 जिनकी भी चंद्र राशि मकर है, स्वास्थ्य उनका शानदार तरीके से रहेगा, कहीं पर स्वास्थ्य में कोई भी बड़ी गड़बड़ी दिखाई नहीं पड़ रही है।
प्रेमी जोड़ों की यदि बात करें तो प्रेम संबंध के लिए समय सामान्य है, ना बहुत अच्छा है ना बहुत ख़राब है। अगर आप वाणी पे नियंत्रण रखेंगे तो आपकी लव लाइफ अच्छी चलेगी, लेकिन अगर आप ऊट पटांग बकेंगे तो कहीं ना कहीं टेंशन आपको झेलना पड़ेगा। इस चीज़ के लिए माइंड प्रिपेयर रखिएगा। अगर व्यापार की बात करें तो व्यापारियों के लिए अप्रैल से समय अच्छा शुरू होगा। अप्रैल तक तो स्ट्रगल पूर्ण स्थिति बनी हुई है, लेकिन अप्रैल के बाद से स्थितियां अनुकूल होती नजर आ रही हैं। ओवरऑल अगर देखें तो सभी मकर राशि के व्यक्तियों के लिए ग्रहों की चाल अनुकूल है, आपको इसका सदुपयोग करना चाहिए। कोई नया काम कारोबार यदि आप शुरू करना चाहते हो तो कोशिश करें अप्रैल के बाद शुरू करें। कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो अप्रैल के बाद इन्वेस्ट करो ताकि पॉजिटिव रिजल्ट ज़्यादा से ज़्यादा आपको मिल सके। उम्मीद है वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगी। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए, कल मिलेंगे। नमस्कार।